Harivansh Puran जी का स्वाध्याय हम सभी कर रहे हैं, आचार्य जिनसेन जी द्वारा विरचित। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो Jain धर्मोस्तु मंगलम। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सवसाहुणम। पंच परमेष्ठी भगवान की जय। अगले 45 मिनट के लिए सभी प्रकार के पापों का त्याग करके सभी नौ बार नमोकार मंत्र पढ़ लें। हम्म। तो अभी हमारा यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ Jain महाभारत अगर कोई पहली बार ज्वाइन कर रहे हैं तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं निकला है, क्योंकि हम पहले स्टार्टिंग ही हमारी पहले बहुत सारे तीर्थंकरों की कथाएँ चल रही थी और अब जब हम मुनि सुव्रतनाथ नहीं नेमीनाथ भगवान के काल में पहुँचे हैं, है ना, उनके काल में पहुँचे तो हमें ये पता चल रहा है कि नेमीनाथ के पिता और श्री कृष्ण के पिता समुद्र विजय जो थे नेमीनाथ जी के पिता और वसुदेव कृष्ण जी के पिता, तो ये दोनों आपस में भाई थे, है ना। और उन वसुदेव की कथा हमने स्टार्ट की थी पिछले भव से उनके, और किस तरह से वसुदेव को घर छोड़ना पड़ा क्योंकि उनके भाई ने उन्हें नज़र बंद कर दिया था, क्योंकि जनता जो थी उनके रूप के कारण स्त्रियाँ जो थी वो सारे काम छोड़ देती थी, है ना। इस वजह से तो उनको जब पता चला कि भाई ने मुझे नज़रबंद किया है तो उन्हें थोड़ा धक्का लगा, खराब लगा, और उन्होंने अपने मृत्यु का एक प्रकरण क्रिएट किया नौकर के साथ और ये दिखाया कि वो मारे जा चुके हैं, है ना, मृत्यु को मरण को प्राप्त हो गए, जबकि वो नहीं हुए थे। और चलते चलते फिर उन्हें एक जगह पर एक सेठ के यहाँ पर एक एक प्रतियोगिता टाइप की रखी हुई थी, स्वयंवर प्रक्रिया, जिसमें कि जो गंधर्व सेना को, उस सेठ की पुत्री गंधर्व सेना को वीणा वादन में प्रसन्न करेगा उसके साथ उसका विवाह होगा, ठीक। तो वसुदेव ने ऐसी सुंदर वीणा बजाई, गंधर्व सेना से ही वीणा लेकर सत्रह तार वाली, कि सभी मतलब देखते रह गए, गंधर्व सेना भी एकदम मोहित हो गई, है ना। उसके बाद का प्रकरण जो था वो म्यूज़िक से रिलेटेड था, काफ़ी लंबा चला था और थोड़ा सा भी बाकी है, एक पैराग्राफ और बाकी है, वो कंप्लीट करके then हम लोग चलेंगे विष्णु कुमार मुनिराज की कथा पे, ठीक है। तो यहाँ से लेते हैं।
चारू चारू ये वसुनंदी और वसुनंदी कृष्ण भगवान के फादर थे।
हाँ, वसुदेव, देवकी और वसुदेव है ना, हाँ, तो वही स- कहानी यहाँ पर भी है एक्चुअली।
वसुदेव।
तो यहाँ पर ये कहानी किस तरह चलती है, उनके कितने और भाई थे कृष्ण जी के, सबको क्या मरवा दिया गया था, क्या वो जेल में थे, वो सारी कथाएँ जो अपन प्रचलित महाभारत में सुनते हैं वो सब अपन यहाँ पर भी देखेंगे, है ना। हाँ, तो लेकिन अभी हम वहाँ पहुँचे नहीं।
ठीक। नहीं नहीं, दोनों ब्रदर थे ना ये, नेमिनाथ भगवान के फादर और कृष्ण भगवान के फादर ना।
करेक्ट करेक्ट, भाई थे, दस भाई थे ये टोटल। सबसे बड़े समुद्र विजय जो कि नेमिनाथ के पिता थे, और सबसे छोटे वसुदेव जो कि कृष्ण के पिता थे।
हम्म, ठीक है, ओके, थैंक यू।
ठीक है। हम्म। ठीक है, तो जो संगीत का बहुत सारा प्रकरण था वो अपने को नहीं समझ में आया था, क्योंकि बिल्कुल भी अपने को नॉलेज नहीं है और काफ़ी डीप डिस्कशन था इसमें म्यूज़िक को लेकर, है ना। तो उसको अपन कंटिन्यू करते हैं जस्ट पढ़ना। जो न्यास अंश तथा अपन्यास आंध्री जाति के हैं वे ही नंदयंती के भी हैं। इसमें गांधार, मध्यम और पंचम स्वर नित्य रहते हैं। इसमें षडज स्वर लंघनीय नहीं है और न आंध्री के समान इनमें संचार ही होता है। तो पूरी तरह से जो अपने सात स्वर हैं, सारे गम पा ध नी सा, राइट, तो उनके सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन, किस बैकग्राउंड से किसमें कितने स्वर होते हैं, कितना लंबा स्वर लिया जाता है, कौन सा स्वर किसमें पहले आता है, है ना, किसमें ताने होती हैं, किसमें अलंकार होते हैं, वो सारी जानकारी इसमें दी गई थी। इसमें ऋषभ स्वर का लंघन होता है और वह मंद्र गति के समय होता है। तार ग्रह में भी निरंतर उसी के अनुरूप न्यास करना चाहिए। कर्मारवी जाति में ऋषभ, पंचम, धैवत और निषाद ये चार अंश कहे गए हैं तथा ये ही चार अपन्यास बतलाए गए हैं। इसमें पंचम न्यास होता है और वह हीन स्वयं होता है। यहाँ गांधार स्वर का विशेष रूप से सर्वत्र गमन होता है। षड्जा सहित कैशिकी में ऋषभ को छोड़कर शेष सभी अंश और अपन्यास माने गए हैं। गांधार और सप्तम में दो न्यास हैं, परंतु धैवत और निषाद अंश में एक पंचम ही न्यास होता है। कभी-कभी इसमें ऋषभ भी न्यास हो जाता है। इसमें षाडव ऋषभ से रहित होता है तथा धैवत ऋषभ के बिना प्रयुक्त होता है। यहाँ औडवित नहीं करना चाहिए। अंतिम और पंचम स्वर को बलवान करना चाहिए तथा ऋषभ को दुर्बल करना चाहिए और उसी का विशेष रूप से लंघन करना चाहिए। इसमें षडज और मध्यम का संचार किया जाता है। इस प्रकार स्वरों में संचार करने वाली जातियां कही। विद्वान इनका रस के अनुसार प्रयोग करें। इस प्रकार गंधर्व शास्त्र के विस्तार के साथ जब वसुदेव ने यथा योग्य उत्तम गाना गाया, तब सभी श्रोता आश्चर्य को प्राप्त हो गए।
है ना। तो इतनी अच्छी नॉलेज वसुदेव को कैसे पॉसिबल हुई? लोग कहने लगे कि यह क्या तंबूरू है। तंबूरू होते हैं जो इंद्र के सभा में गाने गाते हैं, वो इंदु तंबूरू बोलते हैं। या नारद है या गंधर्व है अथवा किन्नर है, क्योंकि ऐसी बीणा बजाना किसी दूसरे को कहाँ आ सकती है। बलि को बांधते समय, अब ये जो बलि हैं ये जो विष्णु कुमार मुनिराज के समय में उनके जो चार मंत्री थे उसमें से एक थे बलि, है ना, जो कि सबसे दुष्ट थे। तो उनकी बात करें, बलि को बांधते समय नारद आदि ने विष्णु कुमार मुनि का जिस रूप से स्तवन किया था, वसुदेव ने बीणा बजाकर वही गाया, जिसे सुनकर गंधर्व सेना आश्चर्य से चकित एवं निरुत्तर हो गई। इस प्रकार जब सभा में विजय पताका वसुदेव ने ग्रहण की, तब चारों ओर से साधु साधु ठीक ठीक का जोरदार शब्द गूंज उठा, है ना। जो अपन एक वर्ड यूज करते हैं ना यहाँ पर अनुमोदना, तो वही सेम चीज़ है यहाँ पर, साधु साधु मतलब अनुमोदना, उसकी वाह वाह करना। स्वाभाविक अनुराग से भरी, ओ यहाँ पर हमारा एक पेज मिसिंग है actually. I tried my best कि मुझे कहीं और से मिल जाए, लेकिन नहीं मिल पाया। अच्छा, किसी के पास हार्ड कॉपी है इसकी बाय एनी चांस? रेखा जी के पास है, बट उन्हें छूना नहीं है।
तो अपन इसको पढ़ लेंगे ना दो दिन के बाद।
हाँ हाँ हाँ, वही करना पड़ेगा। तो अपन नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं।
हम्म।
आई थिंक नेक्स्ट चैप्टर में जिस जो एंडिंग है यहाँ पर, क्योंकि इसके बाद अपना नया एकदम से चैप्टर नाइनटीन चैप्टर शुरू हो गया। तो यहाँ पर अ, गंधर्व सेना बेसिकली वसुदेव के साथ उनका मिलन हो जाता है, है ना, यहाँ पर। फिर उन्नीसवां चैप्टर में अतनंतर विशाल लक्ष्मी के धारक राजा श्रेणिक ने गौतम गणधर से पूछा कि हे विभो, विष्णु कुमार मुनि ने मुनि ने बलि को क्यों बांधा था? ठीक है ना, विष्णु कुमार मुनि की थोड़ी बहुत कथा शायद सभी को पता होगी, रक्षाबंधन के प्रकरण में हमेशा हम सुनते हैं, है ना। तो लेकिन अगर नहीं भी सुनी है तो यहाँ पर वो पूरी कथा फिर से बता रहे हैं, ठीक है। इसके उत्तर में गौतम गणपति ने कहा कि हे श्रेणिक, तू सम्यक दर्शन को शुद्ध करने वाली विष्णु कुमार मुनि की मनोहारिणी कथा सुन, मैं तेरे लिए कहता हूँ। किसी समय उज्जैनी नगरी में श्री धर्मा नाम का प्रसिद्ध राजा रहता था। उसकी श्रीमती नाम की पटरानी थी। वह श्रीमती वास्तव में श्रीमती यानी उत्तम शोभा से संपन्न और महागुणवती थी। राजा श्री धर्मा के बलि, बृहस्पति, नमुची और प्रहलाद ये चार मंत्री थे। ये सभी मंत्री मंत्र मार्ग के जानकार थे, मतलब गुप्त विद्या जो रहती हैं उनके जानकार थे।
किसी समय श्रुत के पारगामी तथा 700 मुनि के मुनि, मुनियों के सहित मुनि महामुनि अकंपन आचार्य आकर उज्जैनी के बाहर उपवन में विराजमान हुए। 700 मुनिराज के साथ एक संघ आया आज अकंपन मुनिराज का। उन महामुनि की वंदना के लिए नगरवासी लोग सागर की तरह उमड़ पड़े, है ना। होता ही यही है कि कभी पता चले कि मुनिराज इस शहर में आए हैं, नगर में आए हैं, तो सभी नगरवासी राजा इवन मिलके उनके दर्शन के लिए जाता है। महल पर खड़े हुए राजा ने नगरवासियों को देख मंत्रियों से पूछा कि ये लोग असमय की यात्रा द्वारा कहाँ जा रहे हैं। तब बलि ने उत्तर दिया कि हे राजन, ये लोग अज्ञानी दिगंबर मुनियों की वंदना के लिए जा रहे हैं। तदनंतर राजा श्री धर्मा ने भी वहां जाने की इच्छा प्रकट की। यद्यपि मंत्रियों ने उसे बहुत रोका, है ना। तो दिगंबर मुनिराज की वंदना करने के लिए या जिन मुन-, जिनेंद्र, अ, मुद्रा की को देखने के लिए रोकने वाले कौन हो सकते हैं? कोई मिथ्यात्वी ही होगा जो कहेगा कि नहीं नहीं आप मत जाइए, है ना। तो इसका क्या मतलब है, वे मंत्री जो थे तीव्र मिथ्यात्वी थे, है ना। यद्यपि मंत्रियों ने उसे बहुत रोका, तथापि वह जबरदस्ती चल ही पड़ा। अंत में विवश हो मंत्री भी राजा के साथ गए और मुनियों के दर्शन कर कुछ विवाद करने लगे। ठीक, तो वहाँ पर जब राजा पहुँचा अपने मंत्रियों के साथ, तो जो अकंपन आचार्य थे उन्होंने रियलाइज़ कर लिया कि ये कुछ बहुत अपशकुन या अ-, अ, खराब घटना घटने वाली है। तो उन्होंने क्या कहा, सब मुनियों को कहा कि आप सभी मौन पूर्वक बैठें। ठीक, उस समय गुरु की आज्ञा से सब मुनि संग मौन लेकर बैठा था। आचार्य ने उन्हें बोल दिया था कि सब कुछ मत बोलना, है ना, क्योंकि ये जो मुनि, अ, मंत्री हैं ये दुर, अ, इच्छा से यहाँ पर आए हैं और ये कुछ ना कुछ विवाद क्रिएट करेंगे, इसलिए ये चारों मंत्री विवश होकर लौट आए। लौट कर आते समय क्या हुआ, लौट कर आते समय उस संघ के एक मुनिराज उस समय संघ में नहीं थे, आहार के लिए गए थे, तो वो थोड़ा लेट हो गए थे, है ना। तो उनको वो मैसेज नहीं पहुंच पाया था कि इन मंत्रियों के सामने मौन में रहना है। ठीक, तो जब वो लौट रहे थे तो सामने से एक मुनिराज वापसी आते दिखे, तो उन्होंने पर्पसली मुनिराज को छेड़ा। मंत्रियों ने अपनी मिथ्या, अ, जो भी वार्ता वो करते थे, अंडरस्टैंडिंग थी उसके थ्रू। लेकिन जो महाराज जी थे वो बहुत ज़्यादा शार्प थे, बहुत ज़्यादा दृढ़ सम्यक दृष्टि थे, तो उन्होंने उन सबको बहुत अच्छे से आंसर कर दिया।
सब मंत्री मिथ्या मार्ग में मोहित तो थे ही, इसलिए श्रुत सागर नामक उक्त मुनिराज ने उन्हें जीत लिया। अब वो सब जीतने के बाद वापस पहुँचे अपने मुनि आचार्य के पास और आचार्य को पूरा प्रकरण बताया कि इस तरह से चार लोग मुझे मिले थे और उनको मैंने इस तरह से जवाब दिया। तो आचार्य समझ गए कि अभी तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। तो उन्होंने सारे मुनिराजों को तो एक तरफ कर दिया और इन मुनिराज को कहा कि आप जहाँ पर वो मुझ तुम्हें मिले वहीं पर वापस चले जाओ, है ना। उनको वहीं जाकर meditation या ध्यान करने के लिए बोला। ठीक, तो मुनिराज उसी समय चले गए आज्ञा मानकर गुरु की। उसी दिन रात्रि के समय उक्त मुनिराज प्रतिमा योग से विराजमान थे। ठीक, तो मुनि तो वहाँ ध्यान कर रहे थे और वे मंत्री जो हैं उन्हें क्योंकि अपने नीचा फील हुआ उनको, क्योंकि वो हार गए थे, है ना, वाद विवाद में, तो उन्होंने सोचा कि उन मुनिराज को हम ख़त्म कर देते हैं और वो चारों अपनी तलवारें लेके पहुँचे उस मुनिरा उन मुनिराज को मारने के लिए। लेकिन जो वन के देवता थे, व्यंतर जाति के जो देव रक्षक देव रहते हैं, उन्होंने उन चारों को कीलित कर दिया। कीलित मतलब उनको वहीं जैसी मुद्रा रहती है ना वैसा का वैसा रोक दिया, वो अपने हाथ भी मूव नहीं कर पाए। तो उनके हाथों में तलवारें थी और उनको कीलित कर दिया। तो सुबह हुई, जब मंत्रियों को नहीं देखा राजा ने, तो उस राजा ने पूछा कहाँ गए वो मंत्री, और उधर से नगरवासियों ने भी देखा कि ये यहाँ पर चार मंत्री जो हैं कीलित किए हुए हैं। तो राजा भी वहाँ पहुँचा और सारी जानकारी दे देखने के बाद उसने उन चारों को नगर से निकाल दिया। ठीक, यह देखकर राजा ने उन्हें अपने देश से निकाल दिया। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्टोरी समराइज, ज़्यादा समराइज थी तो मैंने थोड़ा सा एक्सटेंड किया है जो जानकारी मुझे थी। उस समय तो निकाल दिया, तो आगे चले वो लोग, कहाँ चले, हस्तिनापुर पहुँचे। उस समय हस्तिनापुर में महापद्म नामक चक्रवर्ती रहता था। उसकी आठ कन्याएं थीं और आठ विद्याधर उन्हें हरकर ले गए थे। शुद्ध शील को धारण करने वाली वे कन्याएं जब वापस लाई गईं तो उन्होंने संसार से विरक्त हो दीक्षा धारण कर ली। उधर संसार से विरक्त हो वे आठ विद्याधर भी तप करने लगे। इस घटना से चरम शरीरी महापद्म चक्रवर्ती भी संसार से विरक्त हो गया, जिससे उसने लक्ष्मीमती रानी से उत्पन्न पद्म नामक बड़े पुत्र को राज्य देकर छोटे पुत्र विष्णु कुमार के साथ दीक्षा धारण कर ली। तो विष्णु कुमार के जो पिता थे वो चक्रवर्ती थे, ठीक, और ये दोनों भाई पद्म और विष्णु कुमार, ठीक है ना। तो विष्णु कुमार ने दीक्षा धारण कर ली अपने पिता के साथ।
अच्छा विश, एक चीज, विष्णु कुमार मतलब उन्हीं ये मंत्री थे ना?
नहीं नहीं नहीं, विष्णु कुमार मंत्री नहीं थे, चार मंत्री वो अलग थे। बलि, है ना, प्रहलाद, नमुची और एक और थे।
अच्छा। हाँ। हाँ।
तो वो चार अलग थे।
अच्छा।
ये किसकी बता रहे हैं अब? हस्तिनापुर में।
अच्छा नहीं जो विष्णु कुमार जिनका वो वो जिनका वो, वो गाया था उन्होंने वो तो नहीं है ना?
नहीं नहीं नहीं, वो वसुदेव थे ना, वो वसुदेव।
वो मुनि। अच्छा विष्णु कुमार मुनि फिर कौन थे वो विष्णु कुमार मुनि?
विष्णु कुमार मुनि की कहानी चल रही है। विष्णु कुमार मुनि हस्तिनापुर के राजा जो महापद्म नाम के चक्रवर्ती थे उनके पुत्र थे।
अच्छा अच्छा। हम्म, अच्छा।
ठीक है। और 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 जो वो चार मंत्री थे, जहाँ पर ये घटना स्टार्ट हुई थी वो उज्जैनी नगरी थी, है ना।
ओके हाँ।
तो उज्जैनी के राजा ने चारों मंत्रियों को वहाँ से निकाल दिया था।
हाँ ठीक ठीक।
चलते चलते वो हस्तिनापुर पहुँच जाएँगे जहाँ पर विष्णु कुमार मुनिराज।
थैंक थैंक यू मैंने स्टोरी नहीं सुनी थी। Thank you.
हाँ, ओके ओके, ठीक है। तो वो वहाँ पर उन्होंने दीक्षा धारण कर ली। जिस प्रकार सागर नदियों का भंडार होता है, उसी प्रकार रत्नात्रय के धारी एवं तप तपने वाले विष्णु कुमार मुनि अनेक रिद्धियों के भंडार हो गए। हालाँकि उन्हें नहीं पता था कि उनके पास रिद्धियाँ आ चुकी हैं। रिद्धियाँ क्या हैं बेसिकली? एक तरह से तप के प्रभाव से शरीर में कुछ सुपर नेचुरल पावर्स जो आ जाती हैं वो अपने आप प्रकट होती हैं। ऐसा नहीं कि वो अ, अचानक से उनको कुछ फीलिंग आ जाएगी कि ये रिद्धियाँ उनके पास है, आ गई है, ऐसा नहीं है ना। रिद्धियाँ क्या होती हैं बेसिकली? जो अ, एक तरह से देवियाँ ही रहती हैं, उनके अ, रिद्धि सिद्धि बोलते हैं ना, तो उनको सिद्ध कर लिया जाता है, वो सिद्धियाँ होती हैं। रिद्धियाँ होती हैं जो तप के प्रभाव से उत्पन्न होती हैं। अपन चौंसठ रिद्धियों का वर्णन पढ़ते हैं ना, तो ये उन रिद्धियों की बात है। और सिद्धियाँ जो होती हैं वो चमत्कारिक एक तरह से देवियों, जो देव देवी होते हैं उनकी दासता स्वीकार करना, वो सिद्धियाँ होती हैं। ठीक। देश काल की अवस्था को जाने।
क्या बोला? सिद्धि तो जो दे देते हैं वो ही सिद्धि होती है ना, और रिद्धि तो अपन।
हाँ, सिद्धि जो अ, सिद्धि जो होती है ना, जैसे कोई देव प्रसन्न हो गए, है ना, तो वो, हाँ, कि भाई हम आज से आपके सेवक हैं, सिद्ध कर लिया, जैसे मंत्र सिद्ध कर लेना, तो उस मंत्र का जो देवता होते हैं वो आपके सेवक बन जाते हैं, उनको सिद्धि बोलते हैं, है ना।
हाँ वो दे देते हैं, हाँ। हाँ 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 ठीक है ठीक है। हम्म।
और ये रिद्धियाँ होती हैं, तो इनके आप ये मत समझिएगा रिद्धि और सिद्धि में बहुत डिफरेंस है, राइट। सिद्धियों में देवता आपके दास बन जाते हैं, रिद्धियाँ आपके तप से प्रकट होती हैं। ठीक है। तो जैसे हमने बहुत बार पढ़ा है चारण रिद्धि, है ना, चारण रिद्धि मुनिराज। तो चारण रिद्धि मुनिराज क्या करते हैं? चारण रिद्धि मुनिराज कहीं पर भी बिना चले, है ना, उड़कर आकाश मार्ग से कहीं पर भी जा सकते हैं। ये उनकी चारण रिद्धि का प्रताप रहता है।
ठीक है ना। और हमने वसुदेव के केस में भी देखा था जब पिछले भव में वो मुनि थे, ठीक है ना, तो उन्होंने अपनी औषधि रिद्धि जो उनके पास उत्पन्न हो गई थी उससे बहुत अन्य मुनियों की वैयावृत्ति की थी, है ना। तो ये रिद्धियों का प्रभाव है, चौंसठ रिद्धियाँ, जो कि अपन अभी हमारा Jain तत्वविद्या में नेक्स्ट प्रकरण आने वाला है, चौंसठ रिद्धियों के बारे में अपन सीखेंगे। हम्म, नंदा जी आपने हाथ रेज किया?
हाँ, एक चीज क्लियर करना चाहती थी यहाँ पर कि रिद्धियां होती हैं तो वो जब आप तप करते हैं तो आपके शरीर में आ जाती हैं, तो आपको पता भी नहीं चलता होगा कि हमारे अंदर ही आ गई पावर।
करेक्ट, बिल्कुल सही है, सेम कंडीशन।
और सिद्धियां आपको पता चल जाती हैं क्योंकि वो देव आके उन्हें बता देते हैं।
हम्म, पता चल जाती है क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल सही है,
ठीक है, थैंक यू।
है ना। तो यहाँ पर विष्णु कुमार मुनिराज को भी नहीं पता था, ठीक। देश काल की व्यवस्था को जानने वाले बलि आदि मंत्री नए राज्य पर आरूढ़ राजा पद्म की सेवा करने लगे। नए राज्य पर आरूढ़ राजा पद्म क्या कि जो यहाँ पर हमने क्या देखा था कि जो महापद्म है, राइट, वो महापद्म अपने बड़े पुत्र पद्म को राजा, राजा बनाकर और खुद दीक्षा ले ली। तो पद्म क्या है, नए राजा बने थे, राइट। तो राजा नए बने थे तो मंत्री जो थे बलि आदि चार मंत्री, वो नए राजा की सेवा करने लगे, उसको किसी तरह से खुश करने लगे, ठीक। और उसी समय पर क्या हुआ कि जो राजा पद्म था उस पर एक शत्रु राजा सिंहबल ने आक्रमण कर दिया था, जिसकी, जिसमें कि बलि आदि जो चार मंत्री थे उन्होंने राजा पद्म की हेल्प करी, ठीक है, उस राजा महाबल को पकड़ने में। तो बलि मंत्री के उपदेश से किले में स्थित सिंहबल राजा को पकड़ने में सफल हो गया, इसलिए उसने बलि से कहा कि वर मांगकर इष्ट वस्तु को ग्रहण करो, कि जो मांगोगे वो मिलेगा, क्योंकि तुमने मुझे प्रसन्न किया है, तुमने मुझे सपोर्ट किया, हेल्प किया है ना। तो बलि जो था, जो मंत्री था बलि पिछले राजा का, वो बड़ा होशियार था, है ना। उसने उस समय वर को नहीं मांगा। हमने बहुत बार ये चीज़ें देखी हैं, पहले के राजा वर जो दिया करते थे, मुंह से वचन एक बार बोल देते थे तो उसको कुछ भी करके पूरा करते थे, है ना। तो इसी तरह से वो राजा पद्म भी बलि को वर देता है जिसको कि वो अभी नहीं मांग रहा, ठीक। और क्या कहता है, ये मेरे धरोहर की तरह रखे रहिए, अर्थात अभी आवश्यकता नहीं है, जब आवश्यकता होगी तब मांग लूंगा। यह कहकर अपना वर धरोहर रूप रख दिया।
तदनंतर बलि आदि चार मंत्रियों का संतोषपूर्वक समय व्यतीत होने लगा। हाँ रीटा जी, आपने कुछ हाथ रेज किया?
हाँ, जय जिनेंद्र सभी को।
यस।
अम, मेरा क्वेश्चन ये है कि रिद्धियाँ जो अम, मिलती है ना, वो आत्मा के साथ अम, जुड़ती है या शरीर के साथ?
आत्मा का गुण है एक्चुअली, रिद्धियाँ सबके अंदर होती हैं, है ना। जब केवल ज्ञान होता है तो चौंसठ रिद्धियाँ होती है ना भगवान में, तो वो एक तरह से आत्मा का गुण है, आत्मा की शक्तियाँ हैं।
हाँ। अच्छा, तो शरीर के साथ उसका कोई संबंध नहीं?
हम्म। शरीर के शरीर के यूज़ के साथ शरीर को इस्तेमाल किया जाता है, शरीर के लिए सपोर्ट होती है वो। जैसे चारण रीति है ना, अब बॉडी को चलने की ज़रूरत नहीं है, बॉडी में एक ऐसी शक्ति आ गई है कि बिना चले भी रास्ता पास पास या उड़कर वो जा सकते हैं।
हाँ।
बिना पैर मोड़े आता है ना, जैसे कि बिना घुटने मोड़े, जंघा मोड़े और वो चल सकते हैं।
हाँ।
तो इस तरह से कभी पानी पर ज़मीन के हिसाब से चल सकते हैं या ज़मीन पर पानी के हिसाब से, तो इस तरह की शक्तियाँ उनके अंदर में आ जाती हैं।
तो फिर I am little bit confuse कि अम, हमारे जो अच्छे बुरे कर्म है हमारे साथ, हम हमारी आत्मा के साथ जाते हैं दूसरे भाव में भी, राइट?
जी। हम्म।
पर रिद्धियाँ नहीं जाती है।
रिद्धियाँ नहीं जाती हैं, हाँ रिद्धियाँ नहीं जाती हैं, मुनिराज की तपस्या के प्रभाव से वो प्रकट होती हैं। यस,
अच्छा, ओके, thank यू.
बिल्कुल सही है। हम्म। क्योंकि ये छठे सातवें गुणस्थान में ही प्रकट होती हैं और कोई भी छठे सातवें गुणस्थान से अगले भाव में नहीं जा सकता, उसे चौथे गुणस्थान में आना ही पड़ता है, है ना। तो इस वजह से वो रिद्धियाँ साथ नहीं जा सकती।
Okay, thank you.
hmm, चलो।
अ, लेकिन चारू जी वो तो आत्मा का गुण है, वो कभी तो कभी उनको याद आ, उसका उदय तो होगा ना कभी ना कभी।
आगे चल के जब कभी केवल ज्ञान होगा, है ना, तब वो सारी रिद्धियाँ तो प्रकट होती ही होती हैं, चौसठ की चौसठ रिद्धियाँ आती ही आती हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, ठीक है।
हम्म, ठीक है ना।
चारू जय जिनेन्द्र, तुमने भी एक चीज कही कि छठे गुण स्थान से च- चौथे गुण स्थान में आना ही पड़ता है जाने के लिए।
जय जिनेन्द्र। हाँ हाँ,
कहाँ जाने के लिए चौथे गुण स्थान में आना?
अगले भव में, अगले भव में कभी भी छठे गुणस्थान से नहीं जा सकते, तो मरण समय उनका चौथा गुणस्थान हो ही जाता है।
ओ, सबका।
सबका। हम्म, जो सम्यक दृष्टि है उनका चौथा और जो मिथ्या दृष्टि है वो पहला।
तो मतलब जैसे नहीं, जैसे मुनि वगैरह हैं तो उनका तो बहुत ऊपर पहुँच जाता होगा, तब भी चतुर्थ स्थान आ जाता है।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो इस वजह से अ, चतुर्थ गुणस्थान में ही मरण होता है, छठे सातवें में मरण नहीं रहता।
तो मतलब वो ये जो मुनि इतनी त्याग तपस्या करते हैं उनका भी अ, उतर जाता है गुण स्थान।
हाँ हाँ हाँ, आगे उन्हें देव बनना है ना, देवों में तो चतुर्थ गुणस्थान ही रहेगा, है ना, नियम से, है ना, तो इसलिए।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। Okay, okay, thank you, thank you.
hmm, चलो।
ठीक है, तो वो राजा से उसने अपना वर नहीं मांगा। ओ सॉरी, भूमिका आपने हाथ रेज किया।
हाँ चारू जय जिनेन्द्र।
जय जी।
चारू, ये जो आप पदम राजा बता रहे हो ये वही चक्रवर्ती हैं कि ये दूसरे हैं?
चक महापद्म चक्रवर्ती थे, ये उनके पुत्र हैं पद्म। ये ना, हस्तिनापुर के च- महापद्म चक्रवर्ती थे, है ना।
ओके ठीक है। हाँ। ठीक है हाँ।
ठीक है, तो राजा पद्म से उसने वर अ, ले लिया लेकिन यूज नहीं किया। ठीक।
तो चारू ये महापद्म जो थे चक्रवर्ती, ये तो नरक में नहीं गए थे ना, ये तो स्वर्ग में गए थे ना।
ये स्वर्ग में गए थे, हाँ बिल्कुल सही है। हम्म।
नहीं, इन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया था चारों, उसमें लिखा है चरम शरीरी।
हाँ हाँ, वही वही ना।
हाँ, मतलब वहाँ वो कि वो मोक्ष
हम्म।
करेक्ट, मोक्ष चले गए।
वो हो गए थे, ठीक।
चरम शरीरी मतलब से लास्ट शरीर है। हम्म।
हाँ ठीक।
अतनंतर किसी समय तो क्या हुआ, धीरे धीरे विहार करते हुए अकंपनाचार्य जो सात सौ मुनिराज का संग था, अनेक मुनियों के साथ हस्तिनापुर आए और चार माह के लिए वर्षा योग धारण कर नगर के बाहर विराजमान हो गए। ठीक, तो चार माह के लिए वर्षा योग मतलब ये कि उन्हें अपनी एक सीमा में रहना है, अब वो मूव नहीं करेंगे, है ना। तो उनका कुछ नियम लेकर वो वहाँ पर विराजमान हो गए। तदनंतर शंका रूपी विष को प्राप्त हुए बलि आदि मंत्री भयभीत हो गए और अहंकार के साथ उन्हें दूर करने का उपाय सोचने लगे कि ये फिर से हमारी बेइज्जती ना कर दें, ऐसा उनके डर बैठ गया था। तो उन्होंने सोचा कि इनको यहाँ से किस तरह से भगाया जाए, है ना। तो बलि ने राजा पद्म के पास आकर कहा कि राजन, आपने मुझे जो वर दिया था उसके फलस्वरूप सात दिन का राज्य मुझे दिया जाए। ठीक कि मुझे सात दिन के लिए राजा बना दिया जाए। संभाल तेरे लिए सात दिन का राज्य दिया। यह कहकर राजा पद्म अदृश्य के समान रहने लगा। अदृश्य के समान मतलब एक सामान्य व्यक्ति की तरह से रहने लगा। और बलि ने राज सिंहासन पर आरूढ़ होकर उन अकंपनाचार्य आदि मुनियों पर उपद्रव करवाया, क्योंकि राजा बन गया है ना, राजा तो कुछ भी कर सकता है। तो उसने उनके चारों ओर अग्नि जलवा दी। उसने चारों ओर से मुनियों को घेर कर उनके समीप पत्तों का धुआँ कराया तथा झूठन व कुल्हड़ आदि फिकवाए। अकंपनाचार्य सहित सब मुनि यदि उपसर्ग दूर होगा तो आहार विहार करेंगे, अन्यथा नहीं। इस तरह का सावधिक संन्यास धारण कर उपसर्ग सहते हुए कायोत्सर्ग में खड़े हो गए। सावधिक मतलब संन्यास, मतलब यहाँ पर संलेखना, ठीक है। तो सबने संलेखना, उत्सर्ग संले, उपसर्ग संलेखना ले ली कि ये उपसर्ग दूर नहीं हुआ तो हमारा सब तरह का, सब तरह के आहार विहार सब छोड़ है, मतलब मरण समय तक, है ना। और अगर दूर हो गया तो फिर बाकी का कार्य फिर से शुरू करेंगे। तो ये एक तरह की व्यवस्था है उन मुनिराजों के लिए, ठीक।
उस समय विष्णु कुमार मुनि के अवधि ज्ञानी मुनि मिथिला नगरी में थे। तो दूसरी सिटी में विष्णु कुमार मुनि ने जिन्हों जिनसे दीक्षा ली थी, वो मुनिराज ने अब को अवधि ज्ञान से ये जानकारी मिली कि 700 मुनिराजों पर तकलीफ आने वाली है। वे अवधि ज्ञान से विचार कर तथा दया से युक्त हो कहने लगे कि हाँ, आज अकंपनाचार्य आदि 700 मुनियों पर अभूतपूर्व दारुण उपसर्ग हो रहा है। तो दूसरी सिटी में थे, वहाँ पर उन्हें एकदम से उनके मुँह से निकल गया, क्योंकि उनको अंदर से अवधि ज्ञान से वो दिखाई दिया, है ना। तो चतुर्थ काल में अवधि ज्ञान पॉसिबल है, तो उस समय उन्होंने अवधि ज्ञान से देखा। उनके पास ही उनके एक शिष्य क्षुल्लक शिष्य बैठ, शिष्य बैठे थे, पुष्पदंत जी, है ना। हाँ रीटा आंटी, आपने हाथ रेज किया।
हाँ, मुझे ये शब्द का मीनिंग पता नहीं है। अभूतपूर्व।
हाँ, मुनियों पर अभूतपूर्व दारुण उपसर्ग हो रहा है, है ना। ये क्या है, आम, इसका क्या मतलब है? नहीं, कौन सा 700 मुनियों पर आपने क्या बोला रीटा आंटी? क्या?
अभूतपूर्व दारुण जो यहाँ पे लिखा है।
हाँ, अभूतपूर्व मतलब जिसका कोई बराबरी नहीं है। अभूतपूर्व मतलब कि ऐसा कभी नहीं हुआ, और दारुण मतलब दुख,
अच्छा, ठीक है, ओके, थैंक यू.
है ना। हाँ, है ना। हम्म।
आई थिंक इसका इंग्लिश मीडियम है अनप्रेसिडेंटेड।
हाँ, अनप्रेसिडेंटेड उपसर्ग हो रहा है जो कभी किसी के साथ नहीं हुआ।
एक चीज मैं और ऐड करूँगी कि जो म-, म-, ये दूसरे मुनिराज थे ना, उन्होंने तारों को टिमटिमाते हुए देखा था इस ढंग से कि तारे कंपन कर रहे थे। तो उन्होंने अवधि ज्ञान लगाया कि ऐसा क्या हो रहा है कि तारों में कंपन है, किसी उन्होंने किसी नक्षत्र में कंपन देखा था।
अच्छा, हाँ,
तो फिर उन्होंने ज्ञान लगाया तो उनको पता चला मुनियों पे उपसर्ग हो रहा है।
अच्छा, अच्छा।
ऐसा किसी और शास्त्र में से।
हाँ, मतलब है, वो भी है, ऐसा भी हो सकता है। एंड ये अ, उस टाइम के मुनिराज जो थे वो थे इस तरह के अ, ज्ञानी, राइट, जिसको कहते हैं कि उन्होंने देश काल को देखकर समझ लिया था कि कुछ अनहोनी घटना घटने वाली है, है ना। 700 मुनिराज कितने कहते हैं, और वो भी इतने महामुनि टाइप के, है ना। तो उनके ऊपर अगर तकलीफ आएगी तो बाकी मुनिराजों को पता चल ही जाता है। तो उनके पास एक क्षुल्लक जी बैठे थे, पुष्पदंत नाम के क्षुल्लक बैठा था। गुरु के मुख से उक्त दयाद्र वचन, दयाद्र मतलब दया से भरे हुए वचन सुन उसने बड़े संभ्रम के साथ पूछा कि हे नाथ, वह उपसर्ग कहाँ हो रहा है? इसके उत्तर में गुरु ने स्पष्ट कहा कि हस्तिनापुर में। क्षुल्लक ने पुनः कहा, हे नाथ, यह उपसर्ग किससे दूर हो सकता है? इसके उत्तर में गुरु ने कहा कि जिसे विक्रिया रिद्धि की सामर्थ्य प्राप्त है तथा जो इंद्र को भी धौंस दिखाने में समर्थ है, ऐसे विष्णु कुमार मुनि से यह उपसर्ग दूर हो सकता है।
क्षुल्लक पुष्पदंत ने उसी समय जाकर विष्णु कुमार मुनि से यह समाचार कहा और उन्होंने विक्रिया रिद्धि प्राप्त हुई है या नहीं इसकी परीक्षा की, है ना। क्योंकि क्षुल्लक जी ने जाके बताया कि भाई इस तरह से उपसर्ग हो रहा है, मेरे गुरु ने बताया है और आप ही उसको दूर कर सकते हैं। तो मुनि जो थे विष्णु कुमार, उन्होंने कहा मेरे करने से क्या होगा, मैं तो एक साधारण मुनि हूँ, है ना। तब उन्होंने बताया कि नहीं, आपके पास विक्रिया रिद्धि की सामर्थ्य है, मेरे गुरु ने कहा है, है ना। तो फिर उन्होंने परीक्षा करी, मतलब उनको यकीन दिलवाने के लिए टेस्टिंग करी। क्या करा उन्होंने, परीक्षा के लिए सामने खड़ी पर्वत की दीवार के आगे अपनी भुजा फैलाई। सामने एक पर्वत टाइप की बड़ी सी दीवार थी, उस पर उसने उन्होंने हाथ फैलाया, बढ़ाया आगे, तो वो हाथ बढ़ता ही चला गया, ठीक। तो वह भुजा पर्वत की उस दीवार को भेद कर बिना किसी रुकावट के दूर तक इस तरह आगे बढ़ती गई जिस तरह मानो पानी में ही बढ़ी जा रही हो। तदनंतर जिन्हें रिद्धि की प्राप्ति का निश्चय हो गया था, जो जिन शासन के स्नेही थे और नम्र मनुष्यों के लिए अत्यंत प्रिय थे, ऐसे विष्णु कुमार मुनि उसी समय विनयावनत राजा पद्म के पास जाकर उससे बोले। क्यों बोले होंगे? क्योंकि विष्णु कुमार मुनि के वो पूर्व भव के भाई थे, है ना। उन्होंने जाकर, हाँ सॉरी, पूर्व भव नहीं, इसी भव के भाई थे, है ना।
इसी भव के भाई थे ना ये तो।
तो भाई थे तो उन्होंने सोचा कि ये राजा क्या कर रहा है, क्यों इस तरह के काम कर रहा है, उन्हें अभी पूरी बात नहीं पता थी, है ना। तो बोले कि हे पद्मराज, राज्य पाते ही तुमने यह क्या कार्य प्रारंभ कर रखा है? ऐसा कार्य तो रघुवंशियों में पृथ्वी पर कभी हुआ ही नहीं। यदि कोई दुष्ट जन तपस्वी जनों पर उपसर्ग करता है तो राजा को उसे दूर करना चाहिए। फिर राजा से ही इस उपसर्ग की प्रवृत्ति क्यों हो रही है? हे राजन, जलती हुई अग्नि कितनी ही महान क्यों ना हो, अंत में जल के द्वारा शांत कर दी जाती है। फिर यदि जल से ही अग्नि उठने लगे तो अन्य किस पदार्थ से उसकी शांति हो सकती है? निश्चय से ऐश्वर्य आज्ञा रूप फल से सहित है, अर्थात ऐश्वर्य का फल आज्ञा है। मतलब कि आपकी, आपका ऐश्वर्य तभी माना जाएगा जब आप आज्ञा देने में समर्थ हों, और आज्ञा दुराचारियों का दमन करना है। यदि ईश्वर यानी राजा इस क्रिया से शून्य है कि वो किसी को आज्ञा नहीं दे सकता, उसके अंदर वो ऐश्वर्य नहीं है, तो यानी वो दुष्टों का दमन करने में समर्थ नहीं है, तो फिर ऐसे ईश्वर यानी राजा को स्थाणु यानी ठूंठ भी कहा जाता है, अर्थात वह नाम मात्र का ईश्वर है। इसलिए पशुतुल्य बलि को इस दुष्कार्य से शीघ्र ही दूर करो।
मित्र और शत्रुओं पर समान भाव रखने वाले मुनियों पर इसका यह द्वेष क्या है? शीतल स्वभाव के धारक साधु को संताप पहुंचाना शांति के लिए नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार अधिक तपाया हुआ पानी विकृत होकर जला ही देता है, उसी प्रकार अधिक दुखी किया हुआ साधु विकृत होकर जला ही देता है, शाप आदि से नष्ट ही कर देता है। और जो धीर वीर है, जिनकी सामर्थ्य छिपी हुई है और उन्होंने जिन्होंने अपने शरीर को अच्छी तरह वश कर लिया, ऐसे साधु भी कदाचित अग्नि के समान दाहक हो जाते हैं। इसलिए हे राजन, जब तक तुम्हारे ऊपर कोई बड़ा अनिष्ट नहीं आता, तब तक तुम बलि के उस कुकृत्य के प्रति की जाने वाली उपेक्षा को दूर करो। स्वयं अपने तथा आश्रित रहने वाले अन्य जनों के प्रति उपेक्षा न करो। है ना कि भाई आप राजा हैं और आपके आश्रित जो मुनिराज हैं, उनका इस तरह से क्यों इतना उनके साथ उपसर्ग हो रहा है? तदनंतर राजा पद्म ने नम्रीभूत होकर कहा कि हे नाथ, मैंने बलि के लिए सात दिन का राज्य दे रखा है, इसलिए इस विषय में मेरा अधिकार नहीं है। हे भगवान, आप स्वयं ही जाकर उस पर शासन करें। आपके अखंड चातुर्य से बलि अवश्य ही आपकी बात स्वीकृत करेगा। राजा पद्म के ऐसा कहने पर विष्णु कुमार मुनि बलि के पास गए और बोले कि हे भले आदमी, आधे दिन के लिए अधर्म को बढ़ाने वाला यह निंदित कार्य क्यों कर रहा है? है ना? और कैसे गए थे वहाँ पर? वो एक छोटा सा बामन का वेश रखकर, मतलब एक छोटे से ब्राह्मण का वेश भरकर, है ना? यही उनका विक्रिया रिद्धि से रूप बनाया उन्होंने। अरे एक तप रूप कार्य में लीन रहने वाले उन मुनियों ने तेरा क्या अनिष्ट किया कि जिससे तूने उच्च होकर भी नीच की तरह उन पर यह कुकृत्य किया। अपने कर्म बंध से भीरु होने के कारण तपस्वी मन वचन और काय से कभी दूसरे का अनिष्ट नहीं करते। यहाँ पर भीरु मतलब डरना, है ना? कर्म बंध से भीरु मतलब कि किस तरह का कर्म बंध होगा सोचो। सात सौ मुनिराजों पर उपसर्ग करना कोई अच्छी बात नहीं है। इसलिए इस तरह शांत मुनियों के विषय में तुम्हारी यह दुष्चेष्टा उचित नहीं है। यदि शांति चाहते हो तो शीघ्र ही इस प्रमादजन्य उपसर्ग का संकोच करो। तदनंतर बलि ने कहा कि यदि ये मेरे राज्य से चले जाते हैं तो उपसर्ग दूर हो सकता है, अन्यथा उपसर्ग ज्यों का त्यों बना रहेगा। तो वो भी अपनी बात पर अड़ गया, बलि जो मुनि मंत्री था। इसके उत्तर में विष्णु कुमार मुनि ने कहा कि ये सब आत्मध्यान में लीन है, इसलिए यहाँ से एक डग भी नहीं जा सकते। ये अपने शरीर का त्याग भले ही कर देंगे, पर व्यवस्था का उल्लंघन नहीं कर सकते।
उन मुनियों के ठहरने के लिए मुझे तीन डग भूमि देना स्वीकृत करो। कि मुझे उनके रहने के लिए तीन पैर की, तीन पैर के माप की जितनी ज़मीन होती है वो चाहिए, इतना तो कर सकते हो, है ना? तो कह रहे अपने आप को अत्यंत कठोर मत करो। मैं कभी किसी से याचना नहीं करी, फिर भी इन मुनियों के ठहरने के निमित्त तुमसे तीन डग भूमि की याचना करता हूँ, अतः मेरी बात स्वीकार करो। विष्णु कुमार मुनि की बात स्वीकृत करते हुए बलि ने कहा कि यदि ये उस सीमा के बाहर एक डग का भी उल्लंघन करेंगे तो दंडनीय होंगे, इसमें मेरा अपराध नहीं है। क्योंकि बलि ने सोचा ये छोटा सा बामन छोटी सी ज़मीन मांगेगा, है ना? कह रहा है कि अगर उस तीन डग की ज़मीन के बाहर ये हुए तो फिर ये दंडनीय होंगे। क्योंकि लोक में मनुष्य तभी आपत्ति से युक्त होता है जब वह अपने वचन से च्युत हो जाता है। अपने वचन का पालन करने वाला मनुष्य लोक में कभी आपत्ति युक्त नहीं होता। आपत्ति युक्त सबको समझ में आता होगा, problems आना। कब होती हैं प्रॉब्लम? जब अपने वर्ड्स पर हम टिके नहीं रहते। तदनंतर जो कपट व्यवहार करने में तत्पर था, शिक्षा के अयोग्य था, कुटिल था और दुष्ट सांप के समान दुष्ट स्वभाव का धारक था, ऐसे उस बलि को वश करने के लिए विष्णु कुमार मुनि उद्यत हुए। उद्यत हुए मतलब तैयार हो गए एकदम से, विक्रिया रिद्धि से उन्होंने अपने शरीर को बढ़ाना शुरू कर दिया, बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया। अरे पापी देख, मैं तीन डग भूमि को नापता हूँ। यह कहते हुए उन्होंने अपने शरीर को इतना बड़ा बना लिया कि वे ज्योतिष पटल को छूने लगा। ऊपर में तारों तक, जहाँ सुमेरु पर्वत है वहाँ तक उनको पहुँच हो गई। उन्होंने एक डग मेरु पर रखी, दूसरी मानुषोत्तर पर्वत पर और तीसरी अवकाश न मिलने से आकाश में ही घूमती रही। अवकाश नहीं मिलने मतलब जगह ना मिलने पर, ठीक है, तो वो घूमती रही कि अब कहाँ रखूं। उस समय विष्णु के प्रभाव से तीनों लोकों में शोभ मच गया। किम पुरुष आदि देव क्या है क्या है यह शब्द करने लगे। वीणा बांसुरी आदि बजाने वाले कोमल गीतों के गायक गंधर्व देव अपनी अपनी स्त्रियों के साथ उन मुनिराज के समीप मनोहर गीत गाने लगे। है ना, सबको डर लगने लगा कि ये क्या हो रहा है, तो वो उन्हें प्रसन्न करने लगे। लाल लाल तलुए,
चार किम पुरुष कौन से हुए? व्यंतर जाति के देव।
हाँ जी हाँ जी, किम पुरुष गंधर्व आदि जो है वो। हम्म। लाल लाल तलुए से सहित एवं आकाश में स्वच्छंदता से घूमता हुआ उनका पैर अत्यधिक सुशोभित हो रहा था और उनके नख संगीत के लिए इकट्ठी हुई किन्नर आदि देवियों की स्त्रियों को अपना अपना मुख कमल देखने के लिए दर्पण के समान जान पड़ते थे।
हे विष्णु, हे प्रभु, मन के शोभ को दूर करो, दूर करो। आपके तप के प्रभाव से आज तीनों लोग चल विचल हो उठे हैं, है ना। उनकी विक्रिया रिद्धि किस वजह से थी? तप के कारण थी, है ना। तो उनके तप के कारण आज चल तीनों लोग चल विचल मतलब शोभ को प्राप्त हो गए। इस प्रकार मधुर गीतों के साथ वीणा बजाने वाले देवों, धीर वीर विद्याधरों तथा सिद्धांत शास्त्र की गाथाओं को गाने वाले एवं बहुत ऊंचे आकाश में विचरण करने वाले चारण रिद्धिधारी मुनियों ने जब उन्हें शांत किया, तब वे धीरे धीरे अपनी विक्रिया को संकोच कर उस तरह स्वभावस्थ हो गए जिस तरह की उत्पात के शांत होने पर सूर्य स्वभावस्थ हो जाता है, अपने मूल रूप में आ जाता है। उस समय देवों ने शीघ्र ही मुनियों का उपसर्ग दूर कर दुष्ट बलि को बांध दिया और उसे दंडित कर देश से दूर कर दिया। उस समय किन्नर देव तीन वीणाएं लाए थे। उसमें घोषा नाम की वीणा तो उत्तर श्रेणी में रहने वाले विद्याधरों को दी, महाघोषा सिद्धवरकूट वासियों को तथा सुघोषा दक्षिण तटवासी विद्याधरों को दी, है ना। तो जो गंधर्व सेना के पास वीणा थी वो सुघोषा नाम की वीणा थी। इस प्रकार उपसर्ग दूर करने से जिन शासन के प्रति वत्सलता प्रकट करते हुए विष्णु कुमार मुनि ने सीधे गुरु के पास जाकर प्रायश्चित द्वारा विक्रिया की शल्य छोड़ी, है ना। तो उन्होंने गुरु उनका मुनि पद तो नहीं गिरा, लेकिन उन्होंने प्रायश्चित लिया, है ना, क्योंकि उन्हें वो विक्रिया रिद्धि यूज़ करने के लिए उठना पड़ा, अपने चातुर्मास को छोड़ना पड़ा, है ना। तो इस वजह से उन्होंने प्रायश्चित लेकर वापस से अपने साधना में लग गए। स्वामी विष्णु कुमार घोर तपश्चरण कर तथा घातीय कर्मों का क्षय कर केवली हुए और विहार कर अंत में मोक्ष को प्राप्त हुए। गौतम स्वामी कहते हैं कि जो मनुष्य विष्णु कुमार मुनि के इस पापाहारी पापहारी चरित्र को सुन भक्तिपूर्वक सुनता है, वह सम्यक दर्शन की शुद्धि को प्राप्त होता है। साधु चाहे तो अतिशय विशाल मंदराचलों को भी स्वेच्छानुसार भय से अपने स्थान से विचलित कर सकता है। हथेलियों के व्यापार से सूर्य और चंद्रमा को भी आकाश से नीचे गिरा सकता है। उपद्रवों से युक्त लहराते हुए समुद्रों को भी बिखेर सकता है और जो मुक्ति का पात्र नहीं है उसे भी मुक्ति प्राप्त करा सकता है, है ना। साधु चाहे तो क्या नहीं कर सकता। सो ठीक ही है, क्योंकि जिन शासन प्रणीत तपो लक्ष्मी के धारक योगियों के लिए क्या कठिन है, अर्थात कुछ भी नहीं, है ना। तो इस तरह से यहाँ पर विष्णु कुमार मुनि का वर्णन करने वाला प्रकरण पूरा हुआ। हाँ, सपना आपने हाथ रेज किया।
अ, ये किन्नर देव कैसे होते हैं?
किन्नर देव होते हैं जो अ, संगीत आदि में बहुत महारत होती है जिनकी, नृत्य आदि में। गंधर्व हुए, किन्नर हुए, किमपुरुष, महोरग, है ना, ये सब जो व्यंतर जाति के देव रहते हैं, तो इनका गाने बजाने से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है।
Okay okay thank you.
hmm. तो इन्होंने बहुत सुंदर सुंदर गान आदि करके और मुनि विष्णु मुनिराज को शांत किया। ठीक है, तो आई थिंक नेक्स्ट स्टोरी जो है वापस से हम वसुदेव ने जो गंधर्व सेना को जीता था, है ना, वहीं पर वापस चलेंगे। और यहाँ पर फिर सेठ चारुदत्त जो हमने देखा था, जो गंधर्व सेना के पिता थे, तो उनकी कथा शुरू होगी। वो भी एक इंटरेस्टिंग चारुदत्त का चरित्र चलेगा, आम, तो वो अपन कल की क्लास में देखेंगे। किसी को कोई क्वेश्चन आज के?
जी आजकल आजकल मैं सुन रही हूँ वो अ, चारू दत्त का गंधर्व गंधर्व सेना का उसका विवाह का ना, तो आजकल सुन रही हूँ मैं।
जी जी, हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। हम्म।
चारू, मुझे इससे रिलेटेड एक चीज पूछनी थी। जैसे अनुज ने भी दस दिन का फास्ट किया, बहुत अच्छा, बहुत बहुत अनुमोदना।
जी जी जी, हाँ, थैंक यू आंटी।
लेकिन मैं ये पूछना चाह रही थी कि जैसे व्रत करते हैं तो एक दिन पानी लेते हैं या नहीं, एक दिन पानी
एक टाइम, एक टाइम पानी लिया था।
मतलब दस के दस दिन एक टाइम पानी ले लो।
हाँ जी, एक टाइम पानी लिया था, हाँ।
अच्छा अच्छा, हमें यही पूछना चाह रही थी क्योंकि आज मैंने सुना कि लोगों ने सोलह सोलह दिन के व्रत, इतने इतने दिन व्रत किए। तो मैंने कहा तुम्हारे से पूछती हूँ कि अनुज ने कैसे किया भाई, डेली पानी ले सकते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वो हाँ, उत्कृष्ट में तो नहीं आता है वो, अपने में तो निर्जल ही पूरा करते हैं, लेकिन जिनसे नहीं है व्यवस्था तो एक टाइम पानी ले सकते हैं।
बहुत अच्छा किया है। अच्छा, तो सिंपल पानी जैसे ले लो बस।
हाँ, सिंपल ले सकते हैं, नहीं तो आई थिंक उसमें बादाम का कुछ, आई डोंट नो, साथ में थोड़ा सा, वो हर एक का अलग अलग रहता है। हम्म।
अच्छा अच्छा, क्योंकि पहले जब हम लोग, बहुत पहले की बात बता रही हूँ, जब हम इंडिया में थे और हम छोटे थे तब तो हमें इंडिया में तो खांड मिलती थी ना प्योर, तो वो खांड का पानी बना के छान के पीते थे और थोड़े से बादाम जैसे भिगो के खा लिए।
हम्म। जी, हाँ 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 हाँ। जी जी जी, एग्जैक्टली। तो हर एक का अपना ए, जहाँ पर रहते हैं जिस तरह से, तो वो रहता है। ठीक है।
क्योंकि अपना तो एक ही दिन चौदस वाले दिन करते हैं तो उस दिन हो जाता है, तो दस दिन इतने दिन करना बहुत ही अच्छी बात है जिसने भी किया
हाँ जी, हाँ हाँ, नहीं नहीं, सही है।
बहुत ही अच्छा।
थैंक यू। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। हम्म। JinVaani स्तुति। जा वाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक धरो सदा देत हो दोख। हे JinVaani भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरा शरणा गए सो पावे सुख चैन। नौ पर नमो कर्मन।
सबको जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र सब।
जय जिनेन्द्र सबको।
जय जिनेन्द्र। सभी को।
सभी को जय जिनेन्द्र।
चारू सभी को जय जिनेन्द्र।
जिनेन्द्र।
चारू, मेरे पहले भी मैंने कहा था कि एक सजेशन दिए, अब की बार भी जैसे काफी दिन लग गए, पहले दस लाख नहीं हो गई, फिर ये हो गया।
हाँ जी, हाँ जी।
इसमें कुछ क- मतलब कोई भी चीज रख सकती हो तो बिना धर्म के ऐसे क्वेश्चन आंसर या कुछ, एटलीस्ट थोड़े टाइम के लिए थोड़ा बना रहता है ना, तो एक चीज अच्छी लगती है कि बन गया।
अच्छा। <laughs> जी। वो तो ठीक है आंटी, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं फिर धर्म की चर्चा ही आ जाती है, इस वजह से। हम्म।
नहीं तो चर्चा कोई शास्त्र को मत छुओ, तुम कोई चर्चा तो तुम ऐसे मुँह से बोलने से तो क्या है।
हाँ हाँ, लेकिन वही ठीक या देखते हैं जैसा भी बनेगा तो विल डू।
<laughs> चलिए ठीक है।
जी। चलिए, जय जिनेन्द्र।
जय।